मार्क शीट बनाने के लिए हम लोग शीट पर सबसे पहले सेंट पर कोई भी एक डवी नाम इसके कर टाइप कर लेते हैं लाइक ABC स्कूल, करीमबाद, कराची और डिफरेंट सैल के ओपर डिफरेंट कैप्शन्स या हेडिंग्स टाइप कर लेते हैं मुझे एक मार्क शीट बनानी है जिसके लिए सीरियल नंबर, नेम, इंग्लिश, मैथ, साइंस, टोटल, परसंटेज और ग्रेट के कुछ हैडिंग्स होनी चाहिए सीरियल नंबर प्रिंट करने का तरीका मैं आपको पहले बता चुका हूँ आप वन लिखकर माउस को डाट के ओपर रखें जब वो प्लस बन जाएगा तब क्लिक प्रेस करते वे नीच आएंगे यह माउट शीट के सीरियल नंबर जो है वो जनरेट हो गए देन उसके बाद आप डमी नाम अपनी मर्जी से कोई भी टाइप कर दें देन सीरियल नंबर में से रैंडम नंबर से इंग्लिश माट साइन्स कोई भी अपनी मर्जी से आप टाइप करने टोटल निकालने के लिए इसमें सबसे आसान तरीका यह है कि आप पहले तीन नंबर्स को रेंज में लें जहां आपको टोटल का आंसर चाहिए वहां तक की रेंज बना लें और हमारे पास यहां एक टूल है और टोटो सम जिस्ट उस पर क्लिक करें आपके पास टोटल आंसर आजाएगा इस तरह से आप बारी बारी तमाम स् उसके कालंड का इनका टोटल निकाल सकते हैं लेकिन अगर आप एक एक करके तमाम का total निकालेंगे तो ये बहुत जादा time लगाएगा, क्योंकि अगर मेरे पास ये 10 records हैं तो इनका total करना कोई big deal नहीं है, लेकिन अगर एक बहुत बड़ी mark sheet है, तो उस पे total निकालने के लिए मुझे इस तरह से अगर मैं करूँगा तो का की click पर आजाएगा, दूसरा तरही का ये है, कि आप सिर्फ पहले student का total निकालें और उस पर double click कर दें, आपके पास तमाम students का total आजाएगा, या फिर उसको just drag कर दें, तमाम students का total आपके पास आगया, नेस ने हमारे पास formula percentage का, एक्सल में हर formula start होता है equal के sign के साथ, तो सबसे पहले हम लोग equal button प्रेस करते हैं, उसके बाद discipline के total number पर click करते हैं, मेरे पास आजाएगा, एक्सल में हरा है, तो इसलिए मुझे वो बताता है F5, हम कहते हैं चीके, divided by, total number, अब अली ने English में 85 number लिए 100 में से, Maths में 74 number लिए 100 में से, Science में 74 number लिए 100 में से, 3 subject हैं और हर subject को 100, 100, 100 में से number लिए, तो total subject number हो गए 300, तो मैंने यहाँ पर दिया, divided by 300, multiply by 100, overall percentage हमेशा हम लोग 100 में से निकालते हैं, तो मैंने multiply by 100 दिया, enter किया, first student की percentage मेरे पास आ गई, और विलकुल पहले की तरह हम इसको drag करते हैं, तमाम student की percentage मेरे पास आ गई, देन उसक करने से पहले 5 logical चीज़ों को समझ ले, great के formula में sign use होती है, number one greater than, इस sign को करते है greater than, इसके बराब, एक और sign use होती है, जिसको करते है less than, अगर मैं कहता हूँ कि बच्चे की value बड़ी है 80 से, तो computer जो है, वो 80 से बड़ी value को चेक करेगा, 80 को नहीं चेक करेगा, यानि 81, 82, 83 को चेक करेगा, क्योंकि हमने कहा कि अगर percentage बड़ी है 80 से, तो इसमें 80 को ही चेक किया जा रहा, 81, 82, 83 को चेक किया जा रहा है, अगर हम कहते हैं कि value छोटी है 80 से, तो इसका मतलब है कि वो 80 को नहीं चेक कर रहा, 80 से छोटी value को चेक कर रहा, 79, 78, 76 को, हम कहते हैं कि अगर value बड इसका मतलब है कि वह 80 को भी चेक करें और 80 से बड़ी वैल्यू को भी चेक करें क्योंकि हमने greater than equals to कर दिया अगर हम कहते हैं कि percentage छोटी है equals to 80 percentage 80 को भी चेक करेगा और 80 से छोटी वैल्यू को भी चेक करेगा जबके पांचवी condition ने percentage बराबर है 80 के तो exactly 80 अगर percentage आ रही है तो उसी को वो चेक करेगा otherwise अबाम value को वो ignore करेगा तो यह पांच different conditions होती हैं जो हम लोग आम तोर पे grade के इस formula में इस वक्त यूज़ करने जा रहे होते हैं पहला formula grade का पहले student के लिए हम इस्तमाल करते हैं equals to if, if का मतलब है अगर bracket open इस cell की value पहले बच्चे की percentage पे क्रिक किया cell address आरा G5 हमने का अगर इस cell की value बड़ी है बराबर है 80K तो कॉमा उस बच्चे को A प्लस grade दे दे Excel और programming language के अंदर हमेशा ख्याल रटना के वो value जो आपको screen पर as it is print करवानी होगी उस value को आप inverted कॉमा के अंदर देते हमने का अगर G5 की value बड़ी है बराबर है 80K तो कॉमा उस बच्चे को A प्लस grade दे दे और अगर ऐसा ना हो तो क्या करें फिर हमें दूसरी condition लगानी होगी और दुबारा if को खोल कर दुबारा उस पे एक नया formula add करना होगा actually formula का syntax यही होगा formula की conditions चेंज होती रहेंगी खुलते हैं तो उसको कहते हैं nested loop bracket open अगर इस cell की value बड़ी है बराबर है 70K तो उस बच्चे को A ग्रेट दे दे तीसरी condition if अगर इस cell की value बड़ी है बराबर है 60K तो उसको B ग्रेट दे दे then food condition अगर इस cell की value बड़ी है बराबर है 50K तो उसको C ग्रेट दे दे if अगर इस cell की value बड़ी है बराबर है 40K तो उसको D ग्रेट दे दे finally हम कहते हैं कि अगर cell की value छोटी है बराबर है 39K तो उसको fail कर दे अब जितने bracket open हुए है उतने bracket हमें close कर दे होगे एक्सल में usually यह होता है कि जब आप एक दफ़ा bracket open करते हैं तो उसे close करने की need नहीं होती है लेकिन जब आप एक से ज्यादा bracket open करेंगे तो उनको close भी करना पड़ेगा तो यहाँ पर मेरे six brackets open हुए है तो मैं उन six brackets क्लोस कर रहा हूं one two three four five six और हर bracket का अपना एक color है तो हमें उसे अंदाज़ा भी हो जाता है कि वो bracket properly close हो रहे या नहीं हो रहे finally मैंने enter किया पहले बच्चे का grade मेरे पास आ गया और इसको सामने लगते वे मैं drag करता हूं तमाम students का grade मेरे पास आ जाता है अब excel में इतने फार्मूले लगाने की क्या जरुबरत थी या इतना लंबा चोड़ा काम करने की जरुबरत किया थी यह काम हम शौर्ट तरीके से भी कर लेते तो हमारा answer जो हो जनरेट हो जाता या हम manually type कर लेते हाथ से लिख लेते अक्छे में excel में सबसे important चीज उसके formula ही है लोग excel को पसंद करते है या नापसंद करते हैं उसका reason ही है कि इसके formula बड़े खतना आगहन है लोगों को पसंद आते हैं, फार्मूले तो वो मैनद करते हैं, सीथे, लोगों नहीं पसंद आते हैं तो गबराते हैं और छोड़के चले आते हैं, तो एकसिल में क्या फाइदा हुआ इन फार्मूले को लगाने से, मिसाल के तोर पर अली का जो टोटल आ रहा है, वो 233, पॉ सब्जेक्स नमबर को कम करता हूँ, आप देखें इसके टोटल पसंद ग्रेट के ओपर चेंजिंग आ रही हैं, यह देखें, दूसरे नमबर को चेंज करता हूँ, आप देखें, इसके रिजर्ल चेंज हो रहा है, तो, कंप्यूटर जो है, वो दिए वे फार्मूले के दर अमाम चीज़ों को जह है वो order position करने रखा हुआ है तो यह एक mark sheet का concept है mark sheet को create करने के बाद जो हमने top पर heading जी थी अब इसको ज़रा centralize करते हैं अपनी mark sheet का इस वक मेरा जो आखरी column है वो H है तो हम लोग mark sheet को H column से range बनाना चुन करते हैं A से और H तक की range बनाते हैं यह पहले text के साथ आप behave करेंगे यहां पर एक tool है हमारे पास merge and center जैसे tool पर click करते हमारा text centralized हो गया mark sheet का then second heading को choose किया करीमबद कराची और इसको भी हमने centralized कर दिया then उसके बाद bowl italic और सारे tools में आपको बता चुका हूँ आप formatting के हवाले से उनको use कर सकते हैं इसके बाद मैं text की border बना लेता हूँ और ताकि मेरा text driver थोड़ा सा formatting के हवाले से खुबसूरत दसरा है यह हमारी complete mark sheet है जिस पर हमने total percent यह grade के formula को use किया है